हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल UP PATHSHALA पर। मैं दीपक पाल भाई आप सभी के लिए एक नई श्रृंखला शुरू करने वाले हैं, जो है भाई क्लास वाइज, जैसे पहले भूगोल, इतिहास, ठीक है, इसी तरीके से आगे जो SCERT board होता है, कौन सा भाई हमारे यूपी में होता है भाई SCERT board, कौन सा SCERT, ठीक है। इसका ऑफिस कहाँ है या मुख्यालय कहाँ होता है भाई? लखनऊ में होता है। जो हमारे यहाँ बेसिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत परिषदीय विद्यालय चलते हैं, प्राइमरी व अपर प्राइमरी लेवल का, जहाँ कहाँ छः से आठ तक के जो स्कूल चलते हैं, वहाँ वही SCERT एक संस्था है, वह बुकों का निर्माण करती है। जो सारी बुकें आती हैं वहाँ से आती हैं। तो इन बुकों का जो कंटेंट होता है ना, उत्तर प्रदेश का वही कोई भी एग्ज़ाम हो उसके लिए काफ़ी यूज़फुल रहता है। तो वही वही श्रृंखला मैं स्टार्ट करने वाला हूँ और चैप्टर वाइज चलेंगे। प्रत्येक वीडियो वही 25 से 30 मिनट के बीच रहने वाली है, तो वही देखते हैं, ठीक है। ज़्यादा आपको भी ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाती है तो दिक्कतें आती हैं, ठीक है। ये छोटी वीडियो रहेंगी और इनसे जो भी क्वेश्चन एग्ज़ाम में बन सकता है उसे मैं और डीपली अच्छे से सर्कल करके आपको समझाने की कोशिश करता रहूँगा। दोस्तों शुरू करते हैं भाई हमारा सौरमंडल, ठीक है। कक्षा छः की बुक है ये पृथ्वी और हमारा जीवन, उसमें ही पहला पार्ट है हमारा सौरमंडल। क्या है दोस्त? हमारा सौरमंडल, ठीक है। देखिए भाई स्टार्टिंग से करते हैं। रात में जब हम छत या किसी खुले स्थान पर की ओर देखते हैं तो वह क्या दिखता है हमें? चमकती हुई आकृतियाँ दिखती हैं। उनमें क्या होता है भाई? चंद्रमा या तारे शामिल होते हैं। नगरों के तेज प्रकाश या प्रदूषण युक्त आसमान से दूर जाने पर दूर जाने पर यह आकृतियाँ अपेक्षाकृत अधिक स्पष्ट दिखाई देती हैं। यहाँ पर कहने का मतलब है आप सिटी में होंगे ना, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रदूषण होगा, एक बड़ा शहर ले लेते हैं जैसे दिल्ली ले लेते हैं, ठीक है, वहाँ पर जो ये आकृतियाँ होती हैं जो आसमान में दिखाई देते हैं तारे और चंद्रमा, तो वह उनकी जो कैपेसिटी होती है वह काफ़ी कम होती है। लेकिन जैसे ही हम खुले उसमें जाते हैं, क्षेत्र में जाते हैं, जैसे मान लीजिए कि आप सभी गांव से बिलोंग करते होंगे, मेरा भी गांव है, मैं भी गांव से बिलोंग करता हूं और वहां मैं जानता हूं, जाता हूं तो वहां एक अलग शांति मिलती है। आप वहां जाके अनुभव किए करना, एक बार आपने करा भी होगा, आप खेतों पर जाते हैं दूर दूर तक बिल्कुल शांत रहता है वहाँ का वातावरण, एक प्रदूषण युक्त वातावरण में कितना अंतर होता है आप सभी जानते हैं। आपने देखा होगा भाई वहाँ आप रात की रात में खड़े होके देखना ना, इतना साफ, बहुत ही साफ बादल दिखता है आपको। दिल्ली में देखना है प्रदूषण से युक्त धुआं, जितनी ज़्यादा फैक्ट्रियाँ वहाँ से धुआं निकलता है उसकी वजह से वो इतना क्लियर नहीं दिखाई देता। तो यही चीज़ यह बता रहे हैं।
अब जो आ गया ये बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है भाई। पृथ्वी से आकाश में दिखाई देने वाली, ठीक है दोस्त, क्या है? आकाश से पृथ्वी में दिखाई देने वाली यह सभी आकृतियाँ आकाशीय पिंड या खगोलीय पिंड कहलाते हैं। ये वाला जो पॉइंट है भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, कि पृथ्वी से आकाश में दिखाई देने वाली यह सभी आकृतियाँ आकाशीय पिंड या खगोलीय पिंड कहलाते हैं। इनमें वही सूर्य, चंद्रमा, तारे आदि शामिल होते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि आकाशीय पिंड और खगोलीय पिंड एक ही होते हैं। इन्हें इंग्लिश में बोलते हैं वही सेलेस्टियल बॉडीज़। तो पृथ्वी से आकाश में जो चीज़ें दिखाई देती हैं इन्हें क्या कहते हैं? आकाशीय पिंड कहते हैं। तो ये परिभाषा भी आपको याद रखनी है। अब देखिए भाई होता क्या है, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बताता हूँ। जब चंद्रमा युक्त रातों में तारे एवं अन्य आकाशीय पिंड कम इस पर दिखाई देते हैं, सूर्य के अतिरिक्त अन्य आकाशीय पिंड दिन में क्यों नहीं दिखाई देते, इस पर भी आप थोड़ा सा विचार करना। लेकिन जो महत्वपूर्ण है इसे और देखना आप, ठीक है, ये बहुत अच्छा है। रात के आकाश में टिमटिमाती हुई आकृतियों में तारे और अन्य आकाशीय पिंड शामिल हैं। तारे क्या होते हैं भाई? गर्म गैसों से बने होते हैं। एक आया, तारे किससे बने होते हैं दोस्त? गर्म गैसों से बने होते हैं। इनमें स्वयं द्वारा उत्पन्न प्रकाश एवं उष्मा होती है। हमारे आकाश में अरबों तारे हैं, बहुत से तारे हमसे इतने ज़्यादा दूर हैं कि उन्हें हम बिना शक्तिशाली दूरदर्शी के नहीं देख सकते। एक क्वेश्चन यहाँ से आता है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया, आप देखिए कि सूर्य क्या है भाई? एक तारा है जो पृथ्वी के सबसे निकट है। हमेशा क्वेश्चन आता है कि सूर्य क्या है दोस्त? एक तारा है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, ठीक है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ाऊँगा बस। और एक क्वेश्चन ये भी भाई बहुत आता है। अब देखिए नक्षत्र मंडल क्या होता है। रात्रि के आकाश में हमें तारों के समूह द्वारा बनाई गई विभिन्न आकृतियाँ दिखाई देती हैं, इन्हें क्या कहते हैं दोस्त? नक्षत्र मंत्र मंडल कहते हैं। तो ये पॉइंट भी आपका क्लियर हुआ होगा कि नक्षत्र मंडल क्या है, ठीक है। पीछे आपने पढ़ा आकाशीय पिंड क्या है, सही है। तो ये चीज़ भी आपने देखी। देखिए भाई अभी तक आपने महत्वपूर्ण चीज़ जो देखी है, एक ये देखी भाई आकाशीय पिंड, इस पर आपको देखना है। इसके बाद हम यहाँ आए कि तारे क्या होते हैं भाई, गर्म गैसों से बने होते हैं, तो ये वाला पॉइंट भी आपको क्लियर हुआ होगा। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, हमने पढ़ा नक्षत्र मंडल क्या होता है। रात्रि के आकाश में हमारे तारों के समूह द्वारा बनाई गई विभिन्न आकृतियाँ क्या होती हैं दोस्त? नक्षत्र मंडल होती हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन यूपी टेट में बहुत बार रिपीट हुआ है, तो इस चीज़ पे भी आपको ध्यान देना है। भाई उत्तर दिशा क्या होती है बताइए? उत्तर दिशा से एक प्रश्न आता है हमेशा। तो सप्तऋषि तारा मंडल के दो तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं, ठीक है। किसकी तरफ करते हैं?
ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं। यह सदैव किस दिशा में होता है? उत्तर दिशा में होता है, स्थिर दिखता है, ठीक है, उत्तर दिशा में स्थिर दिखता है। कौन सा? ध्रुव तारा। तो ये चीज़ आपको देखनी है, इस पर भी आपको याद रखना है, ठीक है। सप्तऋषि तारामंडल के दो तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं, ठीक है, और ये उत्तर दिशा में सदैव स्थिर होता है। लड़की देखिए एक संकेतिक तारे के रूप में देख रही है, मतलब एक छिद्र में होते हैं। आप देख रहे होगे चित्र में, देख रहा होगा कि एक ये देखिए एक छिद्र उत्तर दिशा में बिल्कुल एक संकेतक के रूप में स्थिर दिशा में दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो इन्हें क्या कहते हैं भाई? ध्रुव तारा कहते हैं। थोड़े भाई ये पुरानी है तो थोड़ा बहुत अपडेट होता रहता है, ठीक है, उस चीज़ पे आपको ध्यान देते रहना है, सही है। अब देखिए नक्षत्र मंडल के अंदर कुछ तारे आते हैं जो हमेशा क्वेश्चन में आ जाता है, जैसे ओरियन है वही, अरसा मेजर है, इसे बिग बेयर भी कहते हैं, कैनिस मेजर है, इसे ग्रेट डॉग कहते हैं, एक स्मॉल बियर है इसे सप्तर्षि मंडल कहते हैं, ठीक है। प्राचीन काल से ही सप्तऋषि मंडल या ध्रुव तारे की सहायता से उत्तर दिशा का निर्धारण किया जाता है, सही है भाई। जिधर ध्रुव तारा होगा वो कौन सी दिशा होगी? उत्तर दिशा होगी। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अब सौरमंडल देख लेते हैं भाई, सोलर सिस्टम, इसमें क्या क्या होता है? सूर्य सौरमंडल में और आठ ग्रह साथ में, इन ग्रहों के उपग्रह तथा कुछ अन्य खगोलीय पिंड। खगोलीय पिंड होते हैं छोटे छोटे, जैसे कि हो गया दोस्तों क्षुद्र ग्रह, पुच्छल तारा, उल्का पिंड मिलकर सौरमंडल का निर्माण करते हैं। तो इसे हम क्या कहते हैं भाई? सौर परिवार कहते हैं। ये पॉइंट भी आपको याद रखना। और सौर परिवार का मुखिया कौन होता है भाई? सूर्य होता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। सूर्य से हमें कौन सा विटामिन मिलता है? विटामिन डी मिलता है। ऐसे कनेक्ट करता हुआ चला करो, ठीक है। यह हमारे सौरमंडल के केंद्र में स्थित होता है। जो हमारा सौरमंडल होता है, सोलर सिस्टम होता है, इसके केंद्र में सूर्य होता है और जो ग्रह होते हैं आठ, इसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। कौन से ग्रह पूरब से पश्चिम लगाते हैं और कौन से पश्चिम से पूरब लगाते हैं। पूरब से पश्चिम और पश्चिम से पूरब वाला कॉन्सेप्ट भी आपको बताऊंगा। दो ग्रह हैं जो अपोजिट लगाते हैं, ठीक है। सूर्य के गुरुत्वाकर्षण या बल बल खिंचाव के प्रभाव के कारण सौर परिवार के अन्य सभी सदस्य सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि जो सूर्य है इसके चारों ओर जो चक्कर लगा रहे हैं ग्रह, आप देखिए फोटो में देखिए लगा रहे हैं कि नहीं लगा रहे हैं। ये फोटो है वही सन है, ठीक है। इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, किसके कारण लगाते हैं? अभी मैंने आपको बताया किसके भाई, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, ये खिंचाव के कारण उसके चारों ओर परिक्रमा करते हैं। सौर सूर्य क्या है भाई, सौर मंडल के केंद्र में स्थित है और अत्यधिक गर्म गैसों से बना होता है। इसमें मुख्य रूप से हाइड्रोजन गैस होती है भाई। हमारे ब्रह्मांड में सर्वाधिक गैस कौन सी पाई जाती है भाई? हाइड्रोजन पाई जाती है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट भी आपके लिए क्लियर हुआ होगा।
ठीक है भाई, देखिए ये तो आपका चित्र है, जो सोलर सिस्टम है ये वाला चित्र है आपका, इस पर नज़र नज़र लगा लीजिए एक बार। ठीक है, आपको किताबों में भी मिल जाएगा। सबसे इसके नज़दीक कौन सा है भाई? बुध है। फिर कौन सा है? शुक्र है। फिर इसके बाद पृथ्वी आ जाती है। तीसरा ग्रह है भाई सूर्य से दूरी के क्रम में तीसरा ग्रह पृथ्वी है। फिर कौन सा है? मंगल है। मंगल और सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पतिवार है, जो पीले रंग का होता है। और इनके बीच में क्या होता है दोस्त? इनके बीच में क्षुद्र ग्रह चक्कर लगाते हैं। क्या लगाते हैं? क्षुद्र ग्रह चक्कर लगाते हैं। तो ये पॉइंट भी दोस्त आपको याद रखना है। जो छोटे छोटे क्षुद्र ग्रह होते हैं वह मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच चक्कर लगाते हैं। इसके बाद शनि आ जाता है, फिर क्या आ जाता है लास्ट में, वो आपको मुझे बताना है। ठीक है, फिर इसके बाद एक और आता है, वो भी मुझे आपको बताना है। ठीक है, अभी क्या हुआ कि वर्तमान में दिसंबर 2019 की बात है, तब प्लेटो को भी ग्रह मान लिया गया है। अब देखिए भाई क्रम क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ। ये क्रम होता है वही सूर्य होता है। इसके बाद देखिए भाई एक एक दिन के बाद सोची लिखने की एक टेक्निक बता देता हूँ आपको, ट्रिक बता देता हूँ। आप बुध लिखिए, उसके पास बुध है, शनिवार को छोड़ दीजिए एक दिन को, फिर शुक्र लिखिए। पृथ्वी को आप क्या मानिए, शुक्र के बाद शनि छोड़िए, रविवार को पृथ्वी मानिए, पृथ्वी हो गया। सोमवार छोड़िए, मंगल हो गया, फिर बुध छोड़िए, बृहस्पति हो गया, शुक्र छोड़िए, शनि हो गया। लास्ट में यूरेनस और नेपच्यून हो गए, और बीच में यहाँ पे क्या है, क्षुद्र ग्रह चक्कर लगा रहे हैं। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। अब बताइए भाई, ये हम पढ़ रहे थे कि इसमें मुख्य रूप से क्या होती हैं भाई, हाइड्रोजन और हीलियम गैसें होती हैं। ठीक है, यह बहुत बड़ा है, हमारी पृथ्वी जैसे लगभग तेरह लाख गोले इसमें समा सकते हैं, इतना बड़ा है वही सूर्य। ठीक है, समूचे सौरमंडल को ऊष्मा या प्रकाश प्रदान करने का कार्य भी किसका होता है दोस्त, सूर्य का होता है। एक क्वेश्चन ये बहुत बनता है, सूर्य हमारी पृथ्वी से लगभग कितने किलोमीटर दूर है? तो दोस्त कितने किलोमीटर दूर है, पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है। कितना? पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की चाल से सूर्य का प्रकाश आठ मिनट उन्नीस सेकंड में सूर्य से पृथ्वी तक पहुँचता है। वही कितनी देर में पहुँचता है? सूर्य का प्रकाश आठ मिनट उन्नीस सेकंड में सूर्य से पृथ्वी तक पहुँचता है। तो ये चीज़ आपने देखी। अब देखिए ग्रह, ग्रह क्या होते हैं, हमें ग्रह पे नज़र लगा लेते हैं। प्लानिट, जो आकाशीय पिंड, अभी आपने आकाशीय पिंड पढ़ा था, वो बहुत सारे तारों का समूह होता है आकाशीय पिंड। आकाश में जो आकाशीय पिंड अपने तारों के चारों ओर निर्धारित कक्षा में चक्कर लगाते हैं उन्हें ग्रह कहते हैं। ठीक है, तारे के, तारा क्या है भाई? तारा सूर्य है। एक क्या है भाई? ये सन है। सन क्या है? ये भाई तारा है मान लो। इसके चारों ओर जो चक्कर लगा रहे हैं वो क्या है? ग्रह है। ठीक है, तो यही तो बात कही है। क्या बात कही? यही तो बात कही दोस्त, जो आकाशीय पिंड अपने तारे के चारों ओर निर्धारित कक्षा में चक्कर लगाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं। इनमें स्वयं का प्रकाश व उष्मा नहीं होती, यह अपने तारे के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं। जैसे हमारी पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। किसी आकाशीय पिंड के ग्रह होने के लिए उनका आकार इतना बड़ा होना चाहिए कि गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव से इनकी आकृति गोल या लगभग गोल हो तथा किसी अन्य ग्रह की कक्षा में ना काटते हों। आप एक बार यूट्यूब पे वीडियो डाल के देखना है कि कैसे सन चक्कर लगाता। आपको लगता होगा कि काटते होंगे, लेकिन काटते नहीं है भाई। आपको मैं एक वीडियो भी दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में कि किस प्रकार से ये चक्कर लगाते हैं। ठीक है, आप अपना यूट्यूब पे ये चीज़ें तो देख सकते हो ना, आपके सभी के पास फ़ोन होता है, यूट्यूब पे सर्च कीजिए कि वे गिरह कैसे घूमते हैं, आप चित्र से और अच्छे से उसे कंसेप्ट कर पाएंगे। ठीक है, हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार इनका क्रम, वही हम नौ ग्रह हो गए हैं, प्लेटो को भी पीछे मान लिया है वर्तमान में। सबसे बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि और यूरेनस और नेपच्यून, ये मैंने आपको पीछे ही बताया है। सौरमंडल के सभी आठ ग्रह अपनी दूरी पर लट्टू की भांति घूमते हुए सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। ये घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में अपनी कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। इन ग्रहों का अपनी दूरी पर घूमना परिभ्रमण, ग्रहों का अपनी दूरी पर घूमना परिभ्रमण और सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना परिक्रमण। परिभ्रमण रोटेशन, रोटेशन से बांध लें कि अपनी धुरी पर घूम रही है, और रेवोल्यूशंस सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है। रोटेशन का मतलब रखना धुरी पर घूम रही है। ठीक है, तो इसे परिभ्रमण कहते हैं वही रोटेशन को, और रेवोल्यूशन को क्या कहते हैं? सूर्य के चारों चक्कर लगाने को परिक्रमण कहते हैं। अब भाई पृथ्वी के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं दोस्त। पृथ्वी क्या है भाई? पृथ्वी को अन्य नाम से जाना जाता है हरित ग्रह या नीला ग्रह। ठीक है, नीला ग्रह क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका अधिकांश भाग समुद्र या पानी से घिरा हुआ है, इसलिए इसे नीला ग्रह कहते हैं। तो यहाँ पर आपको कितने सारे क्वेश्चन क्लियर होते जा रहे हैं, इस चीज़ पर आपको ध्यान रखना है। ठीक है, मैंने खुद भाई ये बहुत पढ़ने के बाद आपके लिए देखो ग्रह का एक क्रम लगा दिया, यहाँ पर आपको हरित ग्रह और नीला ग्रह भी लिख दिया है। मतलब ऐसे क्वेश्चन लिखता जा रहा हूँ कि आप एक बार इस वीडियो को देख लोगे तो आपको एग्जाम में एकदम क्वेश्चन क्लिक हो जाएंगे। भाई देखिए दोस्त, मैं आपके लिए डेली वीडियो बनाने वाला हूँ, तो आपको बस एक काम करना है कि अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करना, क्योंकि जब शेयर होता है, लोग हमसे जुड़ते हैं तो और एक अलग से ही मोटिवेशन मिलता है। पृथ्वी के बारे में पढ़ लेते हैं भाई। सूर्य से दूरी के क्रम में तीसरा ग्रह है, पीछे बता चुका हूँ। आकार में ये पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है, ये चीज़ भी याद रखना। दो अलग अलग बात हो गई भी, सूर्य से दूरी के क्रम में तीसरा ग्रह है और आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। ठीक है, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। हमारी पृथ्वी लगभग गोल आकार की है, सही है। यह ध्रुवों पर थोड़ी चपटी तथा मध्य में थोड़ी उभरी, देखिए ये देखिए उभरी लग रही है, और ध्रुव यहाँ होते हैं, क्या होते हैं भाई? उत्तरी ध्रुव होते हैं ना, उत्तरी ध्रुव और यहाँ होते हैं दक्षिणी ध्रुव। होते कि नहीं होते मित्र? नीचे दक्षिणी ध्रुव, उत्तर उप उत्तरी ध्रुव। तो इन्हें कहते हैं कि अपनी दूरी पे तो थोड़ी चपटी है और बीच में मध्य में उभरी है, इसलिए इसके आकार को भूआव गियोलोड कहा कहा जाता है। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ संभवतः केवल पृथ्वी पर पाई जाती हैं, इसलिए इसे हरित ग्रह भी कहा जाता है। पृथ्वी जल की अधिकता के कारण अंतरिक्ष पर से देखने पर नीले रंग की दिखाई देती है। ठीक है मित्र, इसलिए नीला ग्रह भी कहा जाता है। थोड़ा सा उपग्रह के बारे में पढ़ लेते हैं और आज इतना ही रहेगा। कुछ आकाशीय पिंड अपने ग्रह की परिक्रमा करते हुए सूर्य की परिक्रमा करते हैं। अपने ग्रह की परिक्रमा करने के कारण इन्हें उपग्रह कहते हैं। कुछ आकाशीय पिंड क्या होते हैं? अपने ग्रह की परिक्रमा करते हुए सूर्य की परिक्रमा करते हैं। ठीक है, उन्हें कहते हैं सैटेलाइट। आपने देखा होगा कि अभी एलन मस्क, पीछे एक खबर आई थी कि एलन मस्क ने जगह जगह अभी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, ये सारी एक आकाश में ट्रेन से चलती हुई दिखाई दी। वो क्या थी? एक सैटेलाइट थी। ठीक है ना, सैटेलाइट थी। उससे उनका क्या काम है भाई? एलन मस्क चाहते हैं कि हवा में ऐसी सैटेलाइट टावर लगा दिए जाएं जिससे नीचे वाले क्षेत्र में नेट चल सके। ख्वाब देखिए कि आप एलन मस्क कितना ऊंचा सोचते हैं। ठीक है, वो बंदा अलग है भाई, वो बंदा इतना अलग है, वो अलग ही अपनी दुनिया लेके चल रहा है कि भाई मुझे एक ऐसी मतलब प्रक्रिया बनानी है, ट्रेन बनानी है कि जो लोगों को अंतरिक्ष में घुमा के नीचे लाए ले आए। ठीक है ना, तो वो उसकी एक अलग दुनिया है भाई। कुछ आकाशीय पिंड अपने ग्रह की परिक्रमा करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं, अपने ग्रह की परिक्रमा करने का इन्हें उपग्रह कहते हैं। तो चंद्रमा क्या है भाई? पृथ्वी की परिक्रमा करता है। ये पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। तो वही देखिए, पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है भाई? चंद्रमा है। ठीक है, तो आपको अब तक जितने भी कॉन्सेप्ट या जो मैंने तरीके बताए हैं उससे क्वेश्चन याद करना। ठीक है, इससे नेक्स्ट वीडियो आपको कल मिलेगी या उससे भी पहले मिल जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं भाई इसी प्रकार के लेक्चर के साथ अगली वीडियो में। धन्यवाद।